प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने आउस्टेलिया के प्रधान मंत्री स्कॉट मौरिसन के साथ की वर्चुल शिखर बैठक दोनु देशों के बीच विभिन क्षेत्रों में नौ समझोता ग्यापनों पर हुए अस्ताक्षर, कोविड-19 से डिपटने पर हुई चर्चा केंदरी मंत्री मंदर ने आवश्चक वस्तू अधिनियम में एतिहासिक संशोधर को दी मंजूरी, अनाज, दालों, तिलहन, खात्य तेलों और प्याजव, आलू को आवश्चक वस्तूं की सूची से हटाया गया दिल् nível सरतार ने कहा, दिल्ली में विमान, ट्रेन या बस से आने वाले सभी यात्रियों को साथ दिन तक होम क्वारंटिन में रहना होगा लक्षणा मुक्त यात्रियों के लिए अनिवारे 14 दिन के होम क्वारंटिन को घटा कर किया गया साथ दिन देश में करोना महमारी के रोग्यों की स्वस्थ होने की दर 48 फीसदी से अधिक हुई एक लाग से अधिक लोग हुए ठीक देश में करोना के मृत्यु दर 2.80 फीसदी चक्रवाती तुफान निसर्ग पड़ा कमजोर एंडियारफ ने महराष्टर सहित अन्य राज्यों में शुरू किया राहत ववचावकारेव विश्व स्वास्थ संगठन करोना वाइरस के उपचार के लिए हाइडरो ऑक्सी क्लोरोक्वीन की संभावित उपयोग पर फिर शुरू करेगा अधियान संगठन ने इस दवा पर परिक्षन जारी रखने की दीसलाहा प्रसिद फिल्म निर्देशक बासू चटरजी का निधन रजणी गंधा और चित्चोर जैसे ही मशूर फिल्मों का किया था निर्देशन अमेरिका ने 16 जून से चीन से यात्री विमान सेवा पर लगाई रोक अमरिकी उडानों को चीन में ना आने की अनुमती के बाद अमरिकी प्रशाशन ने उठाया ख़दम दुनिया भर में करोना संक्रमितों की संख्या 62 लाग से उपर 3,7,000 से उपर वा मृत्कों का अंक्रा